नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको इससे आगे की डिज़ाइन के बारे में बताएंगे। बाकी की डिज़ाइन मैंने पार्ट फर्स्ट में बता दी है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके देख लीजिए। और आगे की जो डिज़ाइन है मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो ये वीडियो पूरा देखें। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पे नाम की शुरुआत करनी है। तो आप देखिए जो एक रस्सी दबाई है, यहाँ से हम नाम की शुरुआत करते हैं। तो ये इस प्रकार से फिर आगे इस प्रकार से ये डिज़ाइन बनाते हैं। तो आप देख लीजिए ये डबल क्रॉस डिज़ाइन स्टार्ट हो चुकी है और आगे इस प्रकार से ये लेयर चलाई जा रही है। तो आप इस प्रकार से देखकर ये हमारी इस प्रकार की डिज़ाइन बना सकते हैं। तो आप देखिए ये यहाँ पे एक बार हमने चार लिए और एक बार पांच लिए, इस प्रकार की ये श्रृंखला ली है। तो आप भी इस प्रकार से ये अलग अलग डिजाइन ले सकते हो। और आगे देखिए यहाँ पे तीन नीचे और तीन ऊपर इस प्रकार से ये डिजाइन बनाई है। तो ये कोने में जो डिजाइन बनाई है आप देख रहे हो, ये इस प्रकार से बनाई है। और आगे का जो प्रोसेस है मैं आपको इसमें बताऊंगा, तो आप देख लीजिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये तीन रस्सी ऊपर, फिर तीन नीचे, फिर तीन रस्सी ऊपर, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर, सॉरी एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। फिर ये जो तीन रस्सी दबाई है यहाँ पे नाम को स्टार्ट करते हैं। अब आगे चार रस्सी दबाकर यहाँ पे ये पांच रस्सी उठाई है, फिर यहाँ पे ये सात रस्सी उठाई है और यहाँ पे ये तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे दो रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर आगे चार रस्सी दबाकर इस प्रकार से ये हमने तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई और इस प्रकार से ये डिज़ाइन बनाई है। तो आप इस प्रकार से ये आगे की डिज़ाइन बना सकते हो। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो इस प्रकार से हम ये गुंडी लगा लेते हैं। इस प्रकार से देखिए ये गुंडी लगाने के बाद में हम यहाँ पे इसको लगा के वापस खींच लेते हैं और इसको पास में चिपका देते हैं और दूसरी साइड भी ये गुंडी लगा लेते हैं इस प्रकार से। आप देख लीजिए। तो हम ये नाम वाली charpai किस प्रकार से बनते हैं आप इसको पूरा देखें। इसमें आपको नाम शुरू करके बताऊंगा मैं। ये नाम जो मैं शुरू करने जा रहा हूँ वो हिंदी में नाम है, तो आप देख लीजिए इस प्रकार से। अब यहाँ पे ये एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, सॉरी पांच रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है। यहाँ पे देखिए ये पांच रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। अब आगे तीन रस्सी दबाकर ये तीन रस्सी उठानी है और यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठानी है इस प्रकार से। फिर ये तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे ये एक रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर आगे चार रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई और आगे तीन रस्सी को उठा लिया है। तो इस प्रकार से ये हम फिर यहाँ पे और गुंडी लगा लेते हैं, आप देख लीजिए इस प्रकार से। तो ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है, आप भी अपनी charpai में इस प्रकार की डिज़ाइन बना सकते हो। तो ये वीडियो लास्ट तक देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और जानकारी महत्वपूर्ण लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आप देखिए हमने इस प्रकार से ये गुंडी लगा ली है और इस साइड में भी ये गुंडी लगा ली है। तो ये इस प्रकार से लगाने के बाद में हम आगे किस प्रकार से बनेंगे वो भी आप इस वीडियो में देखें। तो अब हम यहाँ पे ये इसको पास में चिपका देते हैं इससे और फिर ये आगे हम इसको स्टार्ट करते हैं। आप देख लीजिए यहाँ पे दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर ये तीन रस्सी उठाई। अब जो ये एक रस्सी दबाई है इसको हम भ का स्टार्ट करते हैं, भ यानी भारत, भ स्टार्ट किया जाता है यहाँ पे। तो ये भ किस प्रकार से बनेंगे हम देख लीजिए आप। अब यहाँ पे ये इस प्रकार से रस्सी, ये सात रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर आप देख लीजिए यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे ये चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, ये देख लीजिए। तो हमने ये डिज़ाइन जो बनाई उसमें एक चार है और एक पाँच है, इस प्रकार से बनाई है। तो आप इस प्रकार से ये डिज़ाइन बना सकते हो। अब आगे हम इसको यहाँ पे इस प्रकार से ये पांच रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठा लेनी है, फिर यहाँ पे इस प्रकार से ये गुंडी लगा लेनी है। तो आप भी इस प्रकार से ये बना सकते हो। आगे की डिज़ाइन किस प्रकार से बनते हैं उसको भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप ये वीडियो पूरा देखें। ये देखिए यहाँ पे हमने गुंडी लगा ली है। अब आगे की डिज़ाइन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आप इसको देखें। और हम दूसरी तरफ भी इस प्रकार से ये गुंडी लगा लेते हैं, तो आप यहाँ पे भी देख लीजिए ये गुंडी लगा ली है। और गुंडी लगाने के बाद में हम इसको पास में चिपका देंगे इस प्रकार से। अब आगे की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप देखिए नाम किस प्रकार से स्टार्ट किया है। और अब यहाँ पे देखिए एक रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है। फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, सॉरी पांच रस्सी उठानी है। उसके बाद में यहाँ पे आगे तीन रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है। इस प्रकार से ये नाम को स्टार्ट किया हमने। आप देखिए आगे ये नाम पूरा होने के बाद में किस प्रकार से दिखाई देता है। ये इस प्रकार से ये डिज़ाइन बनाई है। अब यहाँ पे हम तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे। एक रस्सी दबाने के बाद में हम यहाँ पे तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे आगे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे दो रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और इस प्रकार से आगे हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। और अब आगे देखिए यहाँ पे दूसरा नाम स्टार्ट किया है। तो ये देखिए भ को पूरा करने जा रहे हैं। आप देख लीजिए किस प्रकार से ये बन रहा है। तो इस प्रकार से हमें ये डिज़ाइन बनानी है। आप देख लीजिए इस प्रकार से। अब हम इसको बताते हैं कि ये आगे श्रृंखला किस प्रकार से चलानी है और साथ साथ में नाम को भी किस प्रकार से चलाना है। आप ये वीडियो पूरा देखें और आगे की जानकारी मैं अगले पार्ट में बताऊंगा कि इस नाम को पूरा किस प्रकार से किया जाता है, अगले पार्ट में बताऊंगा, तो आप वो पार्ट ज़रूर देखें। अब यहाँ पे देखिए चार रस्सी उठाई है और यहाँ पे ये, ये और से इस प्रकार से बनाना है। और ये देखिए एक रस्सी उठाकर हम यहाँ पे गुंडी लगा देते हैं इस प्रकार से। और गुंडी लगाने के बाद में हम जो आगे की जानकारी है वो आपको अगले पार्ट में बताऊंगा कि इस charpai के अंदर नाम पूरा किस प्रकार से लिखा जाता है। तो आप मैं पार्ट बाय पार्ट बताऊंगा, आप भी इसको पार्ट बाय पार्ट देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके कि ये किस प्रकार से बनाई जाती है। तो आप देखिए इस प्रकार से हम ये गुंडी लगा लेते हैं और गुंडी लगाने के बाद में आगे किस प्रकार से बनाते हैं उसकी पूरी जानकारी मैं दूंगा। तो आप मेरे charpai की पूरी वीडियो देखें और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि जब भी मैं आगे का पार्ट अपलोड करूं तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे।